जै माता दी मित्रों। मेरा नाम पणित प्रका जोसी स्वागत है मेरी योट्यूब, फेस्बुक, चैनल, एस्टो आज में मित्रों, आज हम चर्चा करें तुला राशी के मार्च के मंथLSी राशी फलगी में भी चर्चा करेंगे सब से पहले मार्ज के मेने की मंथली छर्चा करेंगे यह मंगाल और शुक्र आपके चतूर्द भआहों में बैठें यही लख्षमी नbt 40 योग बना रहें तो कहिसा करीवार के लिए में भी चर्चा करेंगे गुरु आपके सब्तम भाव में विराजमान है और राहु आपके छटे भाव में विराजमान है तो इसका इस पूरी की पूरी ग्रहे गोचर का क्या effect रहेगा इसके बारे में चर्चा कर लेते सबसे पहले health के बारे में चर्चा कर लेते हैं तो स्वास्ति है March में देखा जाए तो कैसा रहेगा मंगल चंद्र और शुक्र तीन ग्रों की you यूती आपके चतुर्त भाव में बन रही है यानि पूरा मार्च का महीना हेल्थ के लिए बड़ा परिवर्तन लेके आने वाला यानि मार्च के मैने में तुला राशी वाले क्योंकि मंगल चंद्र और शुक्र दो गरे सोंदर्य के हैं एक गरे आत्म विश्वास का है तीनों की यूती मार्च में बन रही है तो कहीं न कहीं आप अपने लुक में बड़ा चेंज करने वाले यानि कुछ लोग दाड़ी जिन्नोंने बड़ाई है वो कटाने वाले कुछ कुछ आप लुक के अंदर बड़ा मैंशने मार्च में लेंगे साती-साथ कुछ लोग तुला राशीवाले यूगा जिम करने वाले हैं अपने को । मार्ज का महीना मैं बड़ा डिसीजन हेल्थ से सम्मंदित होने वाला ऐसा नजर आ रहा है धन की स्थती के बारे में बात करें तो भाई यहां पर लक्षमी नारायन योग बन रहा है यानि मार्ज के महीने में तीन बड़े लाब तुला राशी को हो सकते हैं अब तीन बड़े गेन क्या है पहला मार्ज के महीने के अंदर प्रॉपर्टी से सम्मंदित कोई आपको लाब होगा या तो प्रॉपर्टी खरीदने में आपको लाब होगा बेचने में आपको लाब होगा रेंटिंग बिचाने में कराने में आपको लाब होगा यानि प्रॉपर्टी आपको इंकम भी मार्च में होने वाली है और खास कर देखा जाए तो छे मार्च से लेकर और पच्चीस मारता धन में जबर्दत वृद्धी डबल इंकम के आपके योग नजरा रहे हैं यानि मार्च का महिना तुला राशी के फाइनस के लिए हेल्थ के लिए बड़ा इंपोर्टेंट है अब बात कर लेते हैं परिवार भाव की तो परिवार भाव में रोचक नाम का मंगल का एक राजयोग बन रहा है यानि वार्च में फैमिली में जितने भी तुला राशी के स समंदित कोई रुकावा काम बनता हुआ आपके भाई मैन आपके बेटा-बेटी का होता हुआ नजर आएगा साती साथ घर के अंदर क्योंकि मंगल शुक्र की यूती बनी है रोचक योग बना है तो मार्ज के मेने में या तो वहन खरीदने के योग नजर आ रहा है वहन बुक का महिना परिवार भाव के लिए लाब कारी है आप बात कर लेते हैं सन्तान भाव की तो संतान भाव में तुला राशी वालों का अगर देखा जाए तो पंचम भाव में सूर्य बुद्दोर शनी तीनों गरे बैठे हैं यानि सूर्य शनी की यूती बहुत खराब होती है ल बड़ा आपको समझाना च्छोटी संतान को पड़ेगा उनके पीछे लगना पड़ेगा तब जाके कुछ काम हो करेंगी च्छोटी संतान में बड़ा जिद्पन आपको देखने को मिलेगा एंटी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी यानि च्छोटी संतान के लिए मार्ज का मे यूति से वहान को ध्यान से समाल कर आपको चलाना है नहीं तो वहान से एक्सिडेंट वहान से चलान के बड़ी संतान के योग न जला रहे हैं बड़ी संतान का कोई जूट पकड़ा जा सकता है जिस वजे से उसको डाट आपके द्वारा पढ़ सकती है तीसरा करियर में देंट है तो तीन बुरे फल मार्च में तूडेंट को मिलने वालों तीन बुरे फल पहला माता पिता से ला दो वाद का दो आत आपको कोई कीम्ती समान चोरी हो सकता है तो दूसरा आपका नुकसान यह लिखा है तीसरा मित्रो से सगे मित्रो से आपके बाद भी बाद होंगा तो तीनों ही बूरे फल मार्च में स्टूडन्ट के बन रहे हैं अब बात के लेते हैं तुला-्राशी वाले उनकी जो नौकरी करते हैं जॉब करते हैं तो भाई यहां पार हंस योग बन रहा है हंस योग पूरे मार्च में एक्टिव है तो आपको एक अच्छा और एक बुरा दोनों प्रकार के फल तुला राची को मिल रहे हैं पहले मैं अच्छे फल के बारे में बात कर लूँ तो अच्छा फल यह होगा ऑफिस के अंदर आपको पदलाब हो सकता है आपको बड़ा पद दिया जा सकता है आपकी इ सब कुछ मन पसंद प्रोजेक्ट मिलने के बावजूद भी पदलाब होने के बावजूद भी आपकी प्रोफोर्मेंस आपकी मैनत भी बहुत होगी लेकिन आपकी प्रोफोर्मेंस डाउन रहेगी ना के बराबर रहेगी सेल्स होने में टार्गेट अचीव होने में बड़ जिखत को रही है तो मैं बुरी जी के पास आई तो नोंने मेरे को काफी चीज़े बताई MA coy तो काफी इन और संदान मेरे को चेचे presti अब बात कर लेते हैं तुला राशी वालों के दामपत्य जीवन की सबसे पहले लव कपाल प्रेमी प्रेमिका के बारे में बात कर लेते हैं तो जो आपका पार्टनर है वो बेव फालतू का आप पे शक करने वाला है मार्च के मेने में आपका मोबाइल देखने वाला आपकी तैकिकात करने वाला है आपकी इंक्वारी आपके मित्रों से करने वाला है कहां जाती कहां रहता है कहां जाता है इसके बारे में तैकिकात करने वाला है साथी साथ आपका पार्टनर आपसे बेफालतू के अर्गुमेंट भी मार्च में करने वाला है लेकिन आपके पार्टनर के करियर में अच्छी ग्रोध नजर आ रहे है पार्टे साथ में मार्ज के मेने में नदी पाहड़ों की यतर ह रहे गहीं लेकिन पार्टनर मार्ज के मैने में थोड़ा डाउट फुल आप पे रहे गा तो कुल मिलाकन के दामपत प्रेमी sorting मी की तो नौर्मल सी नजर आ रही है पति पत्नी के बारे में बात करें तो जो आपका पार्टनर है वो मार्च में पूजा पार्ट किसी धरम करम किसी मंत्र साधना में इंगेज रहने वाला है कोई साधना करने वाला है कोई पूजा पार्ट करने वाला है या या मार्ज के मैने में पार्टनर की यातरा या पार्टनर और आपकी यातरा नदी पहाडों की होगी और यानी कुल मिला के मार्ज का महिना जर्मिक नगरी आप धर्शन करते वी नजर आएंगे और partner की वज़े से होगा क्योंकि आपका partner मार्ज के मैने में ज्यादा धार्मिक रहने वाला है दामपत्य जीवन आपका अच्छा है अब हम बात कर लेते हैं तुलाराशी वाले उनकी जो व्यापार करते हैं जो शोरूम जलाते हैं जो अपना ही काम करते हैं तो बही मार्ज के मैने में आपका लक्ष्मी नारायन योग बन रहा है यानि चतूर्द भाव में मंगल और शुक्र जो बैटे हैं सब्तम दृष्ठी उनकी शुक्र की भी मंगल की भी आपके दसम भाव में पढ़ रही है तो दसम भाव व्यापार का होता है तो कहीं ना कहीं तीन बड़े का मार्च के में मैं या बन सकते हैं पहला अच्छी सेल आपको मार्च में देखने को मिलेगी दूसरा देखा जाए तो कुछ ना कुछ आप Radio कराने वालें नई फ्रेंचाइज कोने वाले या नया product आप launch करने वाले मार्ज के मेरे में तीसरा काम की वस्तुएं या मशीनों की आप खरीदारी भी मार्ज में करने वाले तो मार्ज का महीना काम के लिए आज से बड़ा important है important आप निर्णे लेंगे और वो निर्णे सही साबित होते भी नजर आ रहे हैं और शुक्र और मंगल की यूती के कारण आप अपने काम के बड़ी मार्केटिंग कराने वाले हैं उससे भी आपको लाब नजर आएगा तो कुल मिलाके व्यापारियों को मार्ज का महीना बड़ा निर्णायक सिद्ध होगा उनको कुछ ऐसे निर्णे लेने पढ़ेंगे ना करे माता दी